आज हम matar pulao बना के तैयार करेंगे। ठंड के सीज़न में इतने सारे फ्रेश मटर मिलता है तो जी करता है मटर से ही कुछ बना ले। ताज़े मटर टेस्ट में भी अच्छा लगता है। और ये जो मैंने बनाई है आज matar rice या matar pulao, इसको बस आप दस मिनट में बना के तैयार कर सकते हो। कुकर में अगर बनाए तो जल्दी बन के तैयार होता है। उसके साथ अगर रायता हम सर्व करते हैं तो परफेक्ट कॉम्बिनेशन रहता है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। पहले हम एक कुकर को गर्म करेंगे। आज हम बिना प्याज लहसुन के ये वाला रेसिपी बना के तैयार करेंगे। तेल ले लेंगे चार से पाँच टीस्पून। खड़ा मसाला में ले लेंगे काली मिर्च, इलायची और उसके साथ लौंग। तीन चार ताज़े मिर्च को मैंने कट करके रखा था, उसको भी डाल देंगे। ये जो मिर्च है ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हो, नहीं तो स्किप कर सकते हो। यहाँ मैंने अदरक डाला है, एक इंच पीस अदरक को कद्दूकस करके लिया था। इसके साथ हम मटर डाल देंगे एक छोटा कटोरी। ये फ्रेश मटर है। फ्लेम को मैंने यहाँ स्लो कर दी है। चावल को मैंने पंद्रह मिनट पहले धो के रखा था, तो चावल अच्छे से भीग चुका है। चावल को भी इसमें डाल देंगे एक साथ। अभी हम इसमें डालेंगे पुलाव मसाला टू टीस्पून। यहाँ मैं ले रही हूँ एक तेज़पत्ता। सारे चीज़ को पहले हम अच्छे से मिला के सूखा होने तक इसको हम चलाएंगे इस तरीके से। फ्लेम को मैंने हाई कर दिए कम से कम एक से दो मिनट तक। दो मिनट बाद इसमें जो पानी का अंश था वो कम हो चुका है। आप देख सकते हो चावल एक एक करके दिख रहा है और सूखा हो चुका है। अभी हम इसमें पानी ऐड करेंगे। जितने क्वांटिटी में चावल लेंगे उसकी डबल क्वांटिटी में पानी लेना है, यानी एक कटोरी चावल के लिए दो कटोरी पानी। नमक ऐड करेंगे। मैं यहाँ हाफ टी स्पून नमक डाल रही हूँ। आपकी पुलाव का क्वांटिटी के हिसाब से आप नमक डालना। छोटा कटोरी में आधा कटोरी किशमिश मैं यहाँ डाल रही हूँ। किशमिश जब उबल के चावल के साथ मिक्स हो जाएगा उसका एक बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा। सारे चीज़ को एक बार अच्छे से मिला देंगे और इसकी कवर को बंद करके स्लो मीडियम फ्लेम में कुक करेंगे। कुकर से जब दो व्हिसल आ जाएगा फिर हम फ्लेम को बंद करेंगे और 10-15 मिनट के लिए कुकर को छोड़ देंगे, ताकि कुकर से सारे बाफ जब निकल जाएगा फिर हम कुकर को खोलेंगे। तो अभी हम कुकर की कवर बंद कर देंगे और दो व्हिसल देने के लिए वेट करेंगे स्लो मीडियम फ्लेम में। कुकर का भाप अभी जा चुका है तो इसकी कवर को खोलेंगे। matar pulao जो है अच्छे से बन के तैयार हो चुका है। इसमें थोड़ा सा धनिया की पत्ता डाल देंगे। सारे चीज़ को एक बार मिला देंगे।
पुलाव को सर्व करने के लिए एक प्लेट में ले लेंगे। आपने खुद देखा कुकर में बस 10 मिनट के अंदर ये बन के तैयार हो गया और कितनी आसानी से हमने इसको बना दी। खाने के लिए तो टेस्टी है और इसको अगर आप बच्चों की टिफ़िन में भी देते हो तो बच्चों भी खा सकते हैं। धनिया की पत्ता थोड़ा सा डाल के मैंने गार्निश कर ली है। इसके साथ सबसे अच्छा कॉम्बिनेशन रहता है रायता का। आप भी ये रेसिपी ज़रूर एक बार ट्राई करें। रेसिपी के बारे में आपके मन में जो भी क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरीके की बहुत सारे नई नई हिंदी रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। फिर मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी वो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन के रूप में पहुँच जाएगा।